Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. यहां से लगभग 12 या 15 दिनों पहले वेस्टर्न मीडियाज और यूएस के मीडियाज में बढ़ चढ़कर यह क्लेम किया जा रहा था, जहां पे कहा जा रहा था कि north korea ने लगभग 8 से लेके 12,000 अपने ट्रूप्स को russia में भेजे हैं। शुरुआत के तो कुछ दिनों तक ना ही तो russia या north korea इस न्यूज को सही बताते हैं, दोनों का बढ़ चढ़कर यही क्लेम रहता है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस का एक प्रोपेगेंडा का हिस्सा है। लेकिन यहाँ से लगभग 4 या 5 दिनों से russia और north korea दोनों ही ओपनली इस बात को मान रहे हैं, जहां पे russia का कहना है कि उनके देश में या उनके जमीन पर नॉर्थ कोरियन आर्मी का प्रेजेंस है। और साथ में जैसे ये न्यूज और भी वैलिडेट होता है वैसे ही यूएस की परेशानी बढ़ जाती है। वैसे भी यूएस की परेशानी हर उस बात पे बढ़ जाती है अगर कोई भी घटना यूएस के इंटरेस्ट के खिलाफ हो रहा हो तो। जो फिलहाल का जियोपॉलिटिकल सिचुएशन हो रखा है उसके हिसाब से शायद ही कोई देश ओपनली russia या ईरान के साथ व्यापार करना चाहेगा। अगर किसी भी तरीके से कोई देश इनके साथ व्यापार करना चाहेगा तो उसके ऊपर यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर सैंक्शंस लगा देंगे। और अगर किसी भी देश के ऊपर सैंक्शंस लगता है तो उसका जो इम्पैक्ट होता है वो सबसे अधिक पड़ता है उस देश की इकोनॉमी के ऊपर। इसी बीच अगर north korea ये फैसला करता है कि वो russia में अपने ट्रूप्स को भेजेगा तो यहाँ से तो हमें एक चीज कम से कम मालूम पड़ ही जाता है कि north korea और russia के बीच में संबंध अच्छे हैं, या तो कम से कम हमें ये तो समझ में आ ही जाना चाहिए कि north korea और russia अपने संबंध को और भी मजबूत कर रहे हैं। अगर थोड़ा सा हम इतिहास के पन्ने को पलटते हैं तो हमें क्या मालूम पड़ता है कि आज जो north korea और south korea है ये साल 1945 तक ये जापान की कॉलोनी हुआ करती थी, और जो आज का north korea और south korea है तब ये इकट्ठे जाना जाता था कोरियन पेनिनसुला के नाम से। क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जापान हार जाता है तो इसीलिए उसका जो कंट्रोल होता है वो कोरियन पेनिनसुला से चला जाता है। तो उसके बाद कोरियन पेनिनसुला में जो प्रेजेंस होता है वो आपका बढ़ जाता है यूएसएसआर का और यूएसए का। और फिर साल आता है 1948 जब कोरियन पेनिनसुला को दो हिस्सों में बांट दिया जाता है, एक बन जाता है north korea, दूसरा बन जाता है south korea. और जैसा कि हमें मालूम है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास दुनिया में दो ही पावर हाउस थे, या तो यूएसएसआर था या तो यूएस था। और बहुत हद तक जो देश थे वो या तो यूएसएसआर को सपोर्ट करते थे या इसके ग्रुप में जाते थे, या तो वो यूएस के ग्रुप में जाते थे। तो बाय डिफॉल्ट क्या हुआ कि जो north korea है वो russia के साथ अलाइन या यूएसएसआर के साथ वो अलाइन हो गया, और जो south korea है वो अलाइन हो गया यूएसए के साथ। हालांकि ये जो टॉपिक है ये अपने आप में बहुत ही कॉम्प्लेक्स है और बहुत ही बड़ा है, मैं बहुत ही कम शब्दों का इस्तेमाल करके मैं कोशिश कर रहा हूं समझाने का। तो इसीलिए आपको देखने को मिलेगा कि south korea का जो एक नेचुरल अलाइनमेंट है वो यूएसए के साथ में है, और जो north korea का जो एक नेचुरल अलाइनमेंट है वो आज के russia या चाइना के साथ हमें बहुत अधिक देखने को मिलता है, जहां पे यूएसए बढ़ चढ़कर अपने वेपन्स वगैरह या मिलिट्री ट्रेनिंग देता है south korea की आर्मी को। और एग्जैक्टली एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही करता है russia भी north korea के साथ। तो यहाँ से अगर आप बहुत ही न्यूट्रल होकर अगर आप चीजों को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अगर कसूरवार russia है तो यूएस भी उससे कम नहीं है और अगर कसूरवार यूएस है तो russia भी उससे कम नहीं है। जैसा कि भारत पाकिस्तान के ऊपर नजर रखता है, वैसे ही पाकिस्तान भारत के ऊपर नजर रखता है। तो ऐसा ही कुछ इक्वेशन north korea और south korea के बीच में है, जहां पे as per media reports North Korea ने अपने ट्रूप्स को russia में भेजे हैं। इसके बारे में जो सबसे पहले जो जानकारी था वो south korea ही भेजता है नेटो को, या हम कह लें यूएसए को। तो इसी के रिगार्डिंग नेटो के जो सेक्रेटरी जनरल है मार्क रूटे, उनका पिछले महीने के 28 अक्टूबर को स्टेटमेंट आता है जहां पे उनका कुछ दावा होता है कि जिस तरीके से north korea अपने ट्रूप्स को russia में भेज रहा, इससे जो Indo-Pacific है वहां पे काफी खतरा बढ़ेगा। तो एक चीज का आप ध्यान रखिएगा कि जब भी यूएस या नेटो इनको जब अपना पर्सनल एजेंडा साधना होता है तो ये लोग कभी ये नहीं कहते हैं कि हाँ इसमें हमारा अपना पर्सनल इंटरेस्ट छुपा हुआ है। ये लोग हर वक्त उस इंटरेस्ट के पीछे वो पूरे वर्ल्ड को उसमें शामिल कर देंगे। यानी कि जब आप पूरे वर्ल्ड को शामिल कर देते हैं तो इससे जो एक खुद का जो इंटरेस्ट होता है वो छुप जाता है और कुछ ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि यूएस सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचता है बल्कि वो पूरे दुनिया के बारे में सोचता है। जहां तक बात किया जाए russia ukraine के वॉर के बारे में, तो बढ़ चढ़कर जो वेस्टर्न मीडियाज है वो सिर्फ और सिर्फ russia को ही कसूरवार ठहरा रहे हैं। वो ये नहीं बोल रहे हैं कि किस तरीके से ukraine को पंप किया गया यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा, और इतने ही बेवकूफ ukraine के प्रेसिडेंट जेलेंस्की हैं जिनको ये लग गया कि वो russia को हरा देंगे। जहां पे बढ़ चढ़कर russia का जो अटैक है, इन्वेजन कह ले या अटैक कह ले, उसको कंप्लीट तरीके से इलीगल बताया जा रहा वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा। वहीं पे अगर आप बात करें यूएस के बारे में तो सिंस 1950s ऑलमोस्ट 90 से लेकर 95% देशों में अगर तख्ता पलट हुआ है ऑल अक्रॉस द ग्लोब, तो वहां पे आपको यूएस का प्रेजेंस देखने को मिल जाएगा। तो ये सारे बहुत सारे एग्जाम्पल्स में से कुछ एग्जाम्पल्स है जो बताता है कि किस तरीके से जो हमारा थॉट या हमारा विचार है उसको यूएस कंट्रोल करता है। जहां तक बात किया जाए नॉर्थ कोरियन आर्मी का प्रेजेंस इन russia के बारे में, तो यहाँ पे ये अब तक क्लियर नहीं है कि एग्जैक्टली कितने नंबर्स ऑफ नॉर्थ कोरियन जो आर्मी है वो russia में प्रेजेंट है। यानी कि ना ही तो russia इसके बारे में खुले तौर पे कुछ बताया है, ना ही तो north korea इसके बारे में बताया है, और एग्जैक्टली इनका जो पर्पज है वो क्या पर्पज है इसके बारे में भी कोई क्लैरिटी नहीं है। तो यहाँ पे जो एनालिस्ट है उनका ये मानना है कि ये जरूरी नहीं है कि अगर नॉर्थ कोरियन आर्मी russia में है तो वो ukraine के खिलाफ लड़ेंगे। यहाँ पे पॉसिबिलिटीज ये भी बन सकता है कि जो नॉर्थ कोरियन आर्मी है उनको एक रियल वॉर का जो एक एक्सपीरियंस है वो लेने के लिए भेजा गया हो। और साथ में एज पर इंडिपेंडेंट मीडियाज या जो वेस्टर्न मीडियाज है उनके हिसाब से ये सारे जो आपके नॉर्थ कोरियन आर्मी है, इनका जो प्रेजेंस है वो हमें एग्जैक्टली उन्हीं सब रीजन्स में दिख रहा जहां पे वॉर हो रहा। तो कहने का मतलब है कि ये भी पॉसिबिलिटीज हैं कि जो नॉर्थ कोरियन ट्रूप्स हैं वो सिर्फ वॉर को ऑब्जर्व कर रहे हैं और साथ में क्योंकि russia और north korea के बीच में बहुत सारे वेपन्स एक्सचेंज हुए हैं तो ये भी हो सकता है कि एक रियल टाइम वॉर में उस वेपन को कैसे यूज किया जाए, ये सारे जो एक्सपीरियंसेस है उसे शेयर किया जा रहा। साथ में जैसे ही नॉर्थ कोरियन ट्रूप्स russia पहुंच, वैसे ही south korea भी ये फैसला करता है कि वो भी अपने ट्रूप्स को ukraine भेजेगा और ये देखेगा कि जो नॉर्थ कोरियन ट्रूप्स है वो कहाँ पे प्रेजेंट है या उनका इस वॉर में किस तरीके से पार्टिसिपेशन है। तो इन सब न्यूज़ को जब आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली कौन सही है कौन गलत है। ये तो सवाल एग्जिस्ट ही नहीं करता है, बल्कि जो सवाल एग्जिस्ट करता है वो ये है कि कौन सा चीज़ आपके इंटरेस्ट में है और कौन सा चीज़ आपके इंटरेस्ट पे नहीं है। जहां पे north korea के हिसाब से russia सही है, वहीं पे south korea के हिसाब से यूएस सही है। और इन सब पूरे प्रोसेस में north korea जो russia से चाहता है वो न्यूक्लियर सबमरीन चाहता है। और जहां तक हम बात करें russia के बारे में तो ये बात कहने की जरूरत नहीं है कि russia सच में एक मिलिटरीली काफी पावरफुल देश है। तो बहुत सारे ऐसे वेपन्स वगैरह हैं जिसका, जिसके बारे में खूब इंटरेस्टेड है किम जोंग उन। तो चांसेस यहाँ पे ये भी बनता हुआ दिख रहा कि जो नॉर्थ कोरियन ट्रूप्स है वो एक रियल वॉर का जो सिचुएशन है उससे वो निकल के आएंगे ताकि उनके पास एक रियल वॉर का एक्सपीरियंस हो सके।